हेलो फट्टिटू, अभिवादान आपका एक्जिमर के इस नए वीडियो एपिसोड में हेर आयल का चुनाव हम अपनी आउसकताओं, खुसबू या ब्रांड के भरोसे से करते हैं और आप यह कभी नहीं चाहेंगे कि आपका हेर आयल आपकी बिमारी की वजह बने साइद आपको यह जानकर शौक लगे कि हेर आयल ब्रांड्स आपको नुकसान ही नहीं पहुचा रहे हैं बलकि आपको बिमार भी बना रहे हैं और आज के इस वीडियो से आप जानेंगे भारती बाजार में बिकने वाले प्रमुख हेर ब्रांड्स में क्या है और बालों को स्वस्थ कैसे रखें जैसे प्रस्णों के जबाब विस्तार से ये और इनके अलावा और भी बहुत कुछ है इस वीडियो में आपके जानने के लिए बाजार में जो हेर आयल आज मिल रहे हैं उनमें पेट्रोलियम पदार्त, आर्टिफिशियल फ्रिग्रेंसेज, अल्कोहल, कॉस्मेटिक कलर और हानिकारक केमिकल भरे पड़े हैं इन हेर आयल्स को अगर आप टॉक्सिक आयल कहें तो कुछ गलत नहीं होगा मैंने बाजार में मिलने वाले प्रमुक हेर आयल ब्रैंड में कमपनियोंने क्या मिला रखा है यहजानने की कोशिस की इस जांच परताल में मुझे हेर आयल्स की इंग्रिडियन्ट लिस्ट में एक चीज कॉमन मिली, वो है मिनरल आयल या एक petroleum by product है जिसे WHO ने पहली स्रेणी का cancer कारी पदार्थ माना है mineral oil में cancer पैदा करने वाले hydrocarbon हो सकते हैं mineral oil aging को बढ़ाता है तो अगर आपके भी hair oil में mineral oil है तो आपको उसका इस्तेमाल नहीं करना चाहिए और आप comment करके हमें जरूर बताईएगा कि आप कौन सा hair oil brand इस्तेमाल करते हैं मैंने अपनी इन ही जानकारियों के याधार पर बजार में मिलने वाले hair oils को अच्छे से खराब के क्रम में 4 category में बाटा है category 4 में मैंने सबसे खराब hair oils को रखा है इन में मिला है mineral oil, cosmetic color, fragrances, harmful preservative, TPHQ, BST में से कोई एक या सभी आपको या जानकर आश्चर होगा कि बाजार में ज़्यादा तर hair oils इसी category में आते हैं इस category में जो brand सामिल है उनमें सबसे पहला नाम है wasmol jasmine premium hair oil का इस brand में company ने मिलाया है 94.37% mineral oil, 5% coconut oil और जो बचा है वो है chemical color, fragrances तो अब इनकी तारीफ में क्या कहना लोग आखों में धूल जोकने की कोशिस करते हैं यहाँ wasmol ने तो आखी निकालने की कोशिस की है और आईए अब जानते हैं हमारा बजाज के बजाज almond hair oil के बारे में इस तेल में 77% light liquid paraffin मिला है जो mineral oil का ही दूसरा नाम है साथ में chemical color, petroleum product, TPHQ, artificial fragrances भी है इसमें मिला है 21% सरसों का तेल और sweet almond oil यानि बादाम का जो तेल है वो 21% से भी कम है और इस hair oil में नाम बादाम का और काम क्या है ये तो आप पैक को देखकर ही समझ जाएंगे ऐसा नहीं है कि ये कहानी के वल बाजाज almond oil तक ही सीमित है बाजार में उपलब्द अन ब्रैंट्स के almond oil की कहानी कुछ इससे जुदा नहीं है और आईए अब जानते हैं डाबर almond के बारे में डाबर almond में 23% से भी कम almond oil है और आईए अब जानते हैं parachute advanced jasmine coconut oil के बारे में इस brand में company ने मिलाया है 80% मिन्डल oil, 20% coconut oil डाबर वाटी का jasmine में भी 85% मिन्डल oil और 10% coconut oil डाबर आउला की कहानी तो सबसे जुदा है इसमें company ने मिलाया है 40% मिन्डल oil, 58% आउला extract पर आउले का तेल कितना है या जानने में ही तो तेल निकल सकता है ऐसा ही निहार आउला है इस hair oil में 64% मिन्डल oil, 35% vegetable oil और आउला extract है पर आउले के तेल के बारे में कोई भी specific information company ने नहीं दी है डाबर का सरसों आउला case oil भी ऐसा ही है इस तेल में 58% मिन्डल oil, 40% सरसों और आउला extract है बजार में मिलने वाला एक और पुराना brand केयो कार्पिन भी इन्हीं की तरह है केयो कार्पिन में 70% मिन्डल oil, chemical color, fragrances और preservative मिले हैं हिंदुस्तान लीवर के clear में 94% मिन्डल oil, 2% sunflower oil और जो बाकी बचा वो है chemical color, fragrances और preservative ऐसी ही कहानी parachute advanced coconut oil, parachute aloe vera enriched coconut oil, इमामी case king, hair and care, hair and care fruit oil, इमामी 7 oil in one, medicare natural oil, clinic plus hair oil, coconut nourish, hair and care का silk and sign, parachute arvedic gold oil इसी category में आते हैं इन सभी में chemical color, petroleum product, BHT, TPHQ, artificial fragrances वा अन्यहानिकारक चीजें मिली हुई हैं अगर आप भविस्त में होने वाली किसी भी समस्चा से बचना चाहते हैं तो आपको इन hair oil से दूरी बना कर रखनी चाहिए और आईए अब बात करते हैं category 3 की इस category में हमने रखा है बजाज ब्राम्ही आउला, पातांजली केस क्रांती आमंड हैर oil, बायो टेक के बायो भिंग रॉज आईल, पैरसूट एडवांस आईरवेदिक हैर आईल, डाबर वाटिका इनरिच कोकोनट आईल, पातांजली केस क्रांती आईल, आउला केस तेल, त TPHQ और Artificial Fragrances इन्होंने मिला रखा है, इन ब्रांट्स में कई सारी चीजें जैसे भेंगराज, आमला, नीम और ब्राम्ही मिली हुई है, लेकिन वो भी बहुत कम मात्रा में, अन्य चीजें बेस इंग्रीडियन्ट लिखकर छुपा दी गई है, यह बात मेरे समझ के बाहर ह कि तेल जैसे आसानी से निकाली जा सकने वाली चीज में सिर्फ 10% इंग्रीडियन्ट लिखना, यह कहां तक सही है, हमारी सला से आपको इन सभी हैर रॉल्स को यूज नहीं करना चाहिए, क्योंकि इन में chemical color, petroleum product, BHT, TPHQ, artificial fragrances वा अन्यहानिकारक चीजें मिली हुई है, और आ हमानी नौरतन coconut cool oil, हमानी नौरतन cool light oil, हिम गंगे, हिम ताज तेल, हिम सागर तेल, हिम सार तेल, राहत रूफ, सदा बहार आयरवेदिक ठंधा तेल, हिम रोज ठंधा तेल, तुलसी ठंधा ओयल, सांती ठंधा तेल, पंचवती ठंधा तेल, हिम रिशी ठंधा तेल, पातां प्रोफेसर मिस्रा ने दो साल तक चली अपने रिसर्च में यह पाया कि ठंडा या कूल करने का दावा करने वाले हैर ब्राइंट्स में मिला कपूर लोगों को किड्नी की बिमारी, एक्जिमा, आखों की समस्या, केमिकल इंबैलेंस, फिट्स, नर्म में सूजन और मस्तिस्क प्रोग का कारण बन रहा है, और खास कर गर्वती और दूत पिलाने वाली महिलाओं में, ऐसा सिर्फ इन कूल और इसमें मिला जादा कपूर की वज़े से हो रहा है, प्रोफेसर मिस्रा ने भारत सरकार को भी इस विसेय में लिखा, और अमिताब बच्चन से भी इस तरह के बिग्यापन ना करने का अनुरोध किया पर जो हुआ वो तो आपको पता ही है तो आपसे मेरा अनुरोध है कि आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करके लोगों को जागरूख करे जिससे इन कंपनियों की बदमासी से लोगों को बचाया जा सके अब तक इतने सारे hair oils के बारे में जानकर आप भी या जरूर सोच रहे होंगे कि hair oil जैसी आसानी से मिलने वाली चीज में इतनी मिलावट की क्या हो सकता है तो आईए अब जानते हैं इसका क्या जबाब है दरसल mineral oil जो hair oil में प्रमुक्ता से मिलाया जाता है वा गंधरहित और स्वाधरहित होता है और मिलता भी सस्ता है mineral oil में किसी तरह के chemical और perfume को आसानी से मिलाया जा सकता है इन oils को TPHQ और BST जैसे chemical की मदश से लंबे समय तक उप्योग करने लाइक भी बनाया जा सकता है साइध आपको यह मालूम नहीं होगा कि fragrances को बनाने में 200 तरह के chemical का इस्तिमाल किया जाता है और आईए अब बात करते हैं category 1 के बारे में इस category में हमने 100% pure coconut oil वाले brand को रखा है ये brands हैं पैरसूट coconut oil, पातांजली coconut oil, डाबर अनमोल इनके अलावा, इसके अलावा आप चाहें तो तिल का तेल, सरसों का तेल, जैतून वा बदाम के तेल का भी इस्तिमाल कर सकते हैं और आईए अब जानते हैं कि बालों को स्वस्त कैसे रखें अक्सर लोग hair fall सुरू होते ही, सेंपू और तरह तरह के hair oils का इस्तिमाल करना सुरू कर देते हैं तो सबसे पहले बात कि क्या करें कि आपके बाल मजबूत हों बाल न जढ़े, इसके लिए आपको high protein और high fiber diet लेनी चाहिए क्योंकि बाल protein से बने होते हैं इसके अलावा आपको packet food, cold ring, चीनी से बने उत्पाद और तंबाकू के सेवन से भी बचना चाहिए थोड़ा बयायाम रोज करें और जब भी बाहर निकलें तो बालों को धूल और प्रदूसर्ण से बचाने के लिए धक जरूर लें बालों को धोने के लिए हर्बल शेंपू का इस्तेमाल करें और आप अपने लिए बहतेरीन शेंपू कैसे चुन सकते हैं इसके बारे में ज़्यादा जानकारी के लिए आप हमारा पिछला वीडियो भी देख सकते हैं इसके अलावा सर में लगाने के लिए कोकोनेट ओयल का इस्तेमाल बच्चे से लेकर बुजुर्ग तक सभी कर सकते हैं और अगर आपको डेंडर्फ की समस्या है तो आपको बदाम का तेल लगाना चाहिए अगर आपके बाल रूखे हैं और आप ठंडी जगहों पर रहते हैं तो सरसों का तेल लगाए और अगर आप गर्म जगहों पर रहते हैं तो आप तेल का तेल लगा सकते हैं और अगर आपके बाल गिर रहे हैं तो तेल और सेंपू की चिंता बाद में कीजिएगा पहले आपको डॉक्टर को दिखाना चाहिए क्योंकि बालों की गिरने की वज़ा अनीमिया, हॉर्मोन्स में बदलाओ, प्रदूसर्ण वा अन्र मेडिकल प्रॉबलम हो सकते हैं और अगर आपको कोई मेडिकल प्रॉबलम है तो फाइदा इलास से होगा ना कि शैंपू और हैरोयल को बदलने से और वीडियो के अंत में हम आपको यह कहना चाहेंगे कि यह वीडियो प्रायोजित नहीं है मैं किसी भी बेक्ति, संस्था या ब्राइंट से जुड़ा नहीं हूँ और किसी भी बेक्ति ने मुझे यह वीडियो बनाने के लिए नहीं कहा है जो जानकारी मैंने दी है वो मेरी अपनी रिसर्च पर आधारित है और अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो आप इसे शेयर जरूर कीजिएगा इस विसे से संबंधित अगर आपका कोई प्रस्ण अनुभव या सुझा हो तो आप कमेंट कीजिएगा वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद नमस्कार